नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल वीटू एकेडमी पे जहां पर आपको सबसे पहले सटीक जानकारी प्रवाइड की जाती है दोस्तों बात करेंगे नीट 2021 के लिए MCC कॉंसलिंग को लेका ठीक है उसके साथी साथ काफी जाता लग के मन में यह चल रहा कि कहीं एक टुएंट 2022 इस बार डिले तो नहीं होगा ठीक है न इन दोनों ही मुद्धों के बारे में बात करेंगे सबसे पहले बात करते हैं MCC कॉंसलिंग को लेकर उसके बाद बात करेंगे नीट 2022 को लेकर ठीक हो ठीक है न क्योंकि दोस्तों आपको admission होंगे और अगर 2022 का examination बहुत जल्दी करवा लिया जाता है तो दोनों का जो station होगा एक साथ मिल जाएगा और इसमें काफी जादा problem का सामना करना पड़ेगा और दोनों station को एक साथ पढ़ाना बिल्कुल भी possible नहीं है क्योंकि आपको पता है कि सीर्टी जो होती है एक दम काफी जाता fix होती है ठीक है ना तो इस कारण से दोनों इसका examination दो delay होंगे होंगे कब तक होंगे examination इसके बारे में बात करेंगे उसके साथ यापकी counseling कब start होगी इसके बारे में भी बात करेंगे ठीक है वीडियो के साथ आप पूरी बने रहीएगा सुरू से लेकर अंति तक लेकिन आगे बनने से पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा आप लाइब call के माधियम से teacher से direct connect हो सकते हैं उसके अलाबा अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप सिधा लाइब में डाउट बूस सकते हैं लाइब वीडियो जो होती है वो recorded form में आपके पास हमेशा के लिए रहेगी उसके साथ दोस्तों आपको पूरा सालवस जो यहां पर कभर किया जाएगा और यहां पर आप टेस्ट भी दे सकते हैं अगर आप टेस्ट में अच्छा राइंक लाते हैं राइंक 3 के अंदर रहत उसके अलाबा और भी आपको कई सरे स्कॉलर्शिप मिलते हैं इसमें आपको 45 मिनट में 28 कुईसं करने को होता है दो जनवरी 2021 को 11 वजे आपका यह टेस्ट चलेगा ठीक है तो इस टेस्ट को भी जोईन कर सकते हैं तो जाए डिस्क्रिप्शन में टेस्ट का भी लिंक दिया तो आपको 10% का डिस्कॉंट भी मिल जाएगा अब दोस्तों बात करते हैं नेट यूजी के लिए MCC कॉंसलिंग जो औल इंडिया कोटा के थूप फिल करवाई जाते हैं ठीक है इसको लेकर जो आपको पता है कि सुप्रिम कोट में एक मामला गया हुआ है OBC एंड EWS के दियाइटी करना छे जनवरी को वो फैसला सुना देंगे जो कुछ भी फाइनल डिसीजन होगा हलांकि दोस्तों पूरी तरीके से संभावना है कि छे को फैसला आही जाएगा क्योंकि और डिले बिल्कुल भी बरदास नहीं होगी ना तो संस्तान से बरदास होगी ना किसी स जादा डिले होगा कम से कम जुलाई अगस्त में आपके एक्जामनेशन कंड़कर वाई जाएगे कम से कम तो जुलाई अगस्त में और एक क्यूंकि दोस्तों यस बार वाला जो स्टुडेंट है उनको कम से कम एक साल पढ़ने का मौका तो मिलेगा ना और आपको पता है कि जो आ रही है यह तो डिले अंगर तो आप्रील तक मानके करिए अपने त्यारी को कर आणके अपरील नहीं हो पाईगी माई जून भी जुलाई अगस्त में आपके एक्जैमनेशन कर दिगाए उनकि जुले आपकी स्ट थाएग से नहीं कर सकती और से हैशन में यह लेग से ह आपको पता है कि एक साल ये सेशन पहले डिले उसका है 2021 वाला है ना इस कारण से आपके एग्जामनेशन अगस्त तक तो जाएगे ही जाएगी लेकिन आपको अप्रील या माई मानकर अपनी तियारी को करना है ताकि आपके पास अच्छा खासा रिवीजन का समय बच जाए ठ महारत चैनल को सब्सक्राइबर के विले कंदवा लीजेगा हर एक अपडेट आपको यहां से प्रोवाइड की जाती है